हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर, जो कि अभी है बिल्कुल नया नया। तो आप लोगों के साथ की और प्यार की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आज का जो वीडियो है वो है सिल्वर नोज़ ज्वेलरी के ऊपर। आज के वीडियो में आपको Silver Nose Ring जो है ना उसके बारे में बताऊंगी। यहाँ पे मैं पूरा आउटफिट जो है वो Silver Nose Ring के हिसाब से पहन रखी हूँ, जैसा कि आप देख सकते हैं। आज मैं आपको पहनने का तरीका भी बताऊंगी और खोलने का तरीका भी बताऊंगी। मेरा जो यूट्यूब चैनल है आपको यहाँ पे नोज़ ज्वेलरी की वीडियो मिलेगी। तो अभी ये मेरा नया नया चैनल है, आप लोग मुझे सपोर्ट करिए। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आता है या फिर यहाँ पर जो भी आपको वीडियो मिल रही है वो आपको पसंद आता है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। नोटिफिकेशन के लिए आपको इसका जो घंटी है ना उसको प्रेस करना बहुत ज़रूरी है। और अगर आपको वीडियो मेरी पसंद आती है तो आप इसको लाइक कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर सकते हैं। यहाँ पे मैं नोज़ ज्वेलरी को कैसे पहनी हूँ ये आगे बताऊँगी, लेकिन देखिए मैं यहाँ पे पहले ही आपको दिखा दे रही हूँ कि पहनने के बाद अंदर क्या दिखता है और क्या हमें अंदर टच हो सकता है या फिर जो ख़तरा है वो हो सकता है। ये सारी जानकारी मैं आपको हर एक वीडियो में स्पेशली बताती हूँ, जो भी चीज़ें पहनती हूँ वो बताती हूँ। मेरा एक पुराना यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है लव गोल्ड रूपा रानी। अगर आप लोग जानते होंगे तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं कि हाँ आप उस चैनल पे हैं। और उस चैनल पे मैं ढेर सारे नोज़ ज्वेलरी की वीडियो डालती हूँ और यहाँ पर भी मैं अब नया चैनल शुरू करी हूँ और इस पर आपको स्पेशली नोज़ ज्वेलरी की वीडियो मिलेगी। यहाँ पे पूरा जो ज्वेलरी है मैं सिल्वर ही पहनी हूँ, ड्रेस में भी आपको सिल्वर ही दिखेगा। जैसे कि मेरी जो साड़ी है ना फिरोजी कलर की, वो भी उसमें ना सिल्वर का वर्क है, जैसे सिल्वर सीक्वेंस है, सितारा मोती जो भी लगा हुआ है। यहाँ पे जो मेरी इयरिंग्स है वो भी सिल्वर ही है। गले में जो हार है, नेकलेस है, वो भी सिल्वर है। मांग टीका भी जो मैं पहनी हूँ वो भी सिल्वर ही है। तो इस तरह से मैं पूरा ज्वेलरी साड़ी सिल्वर बनाई हूँ, तैयार करी हूँ और इसके बाद ही ये नोज़ रिंग की वीडियो मैंने बनाई है। तो एक नोज़ रिंग की वीडियो बनाने के लिए हमें काफ़ी कुछ सोचना पड़ता है और इस नोज़ ज्वेलरी को मैं कैसे पहनी हूँ ये भी बताऊंगी। इसमें ना देख सकते हैं कि डबल लाइन दी हुई है। एक तो ये मीडियम साइज, मतलब बहुत छोटा भी नहीं बोलेंगे तो बहुत बड़ा भी नहीं बोलेंगे इसको, नोज़ रिंग को। ये मीडियम साइज़ की आप बोल सकते हो, बिग साइज़ भी बोल सकते हैं। और ये रिंग है और रिंग के एक लेयर बना हुआ है स्टोन, सिल्वर स्टोन पूरा दिया हुआ है, देख सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी चमक भी है इसमें। और इसमें दो लाइन लगे हुए हैं, दो लाइन स्टोन के लगे हुए हैं, जिससे ये काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत भी दिख रहा है।
और ये काफ़ी बड़ा भी है मतलब इसको आप ना स्पेशली बिना चैन के भी पहन सकते हो। चैन भी पहन सकते हो, लेकिन बिना चैन के भी इसको पहना जा सकता है। मतलब इसमें चैन वगैरह का कोई झंझट नहीं है और ये ना एक इयरिंग्स है। तो आपको बता दे रही हूँ इसकी सच्चाई कि ये नोज़ रिंग नहीं है, ये इयरिंग्स है जिसको मैं नाक में पहनी हूँ। तो जो मेरा यूट्यूब चैनल है, मैं आपको इसमें बहुत कुछ जानकारियाँ दूँगी, जैसे कि अगर आपके पास कोई भी इयरिंग्स है इस तरह की जो कि बाली की तरह होती है तो आप उसको नाक में कैसे पहन सकते हो, कैसे केयर कर सकते हो, किस टाइप का जो इयरिंग्स है उसको आप नाक में पहन सकते हो। मैं ये नहीं बोलूँगी कि सारा का सारा जो भी अगर आप इयरिंग्स है उसको सारा आप नाक में पहन सकते हो, नहीं, कुछ ही जो है वही आप पहनोगे। तो सबसे पहले आपको दिखा दूँ कि मैंने इसके लिए क्या-क्या तैयारियाँ की। पहले तो मैं यहाँ पे बॉडी लोशन लगाई हूँ माई ग्लेम का, क्योंकि चूड़ियाँ अटती नहीं है। ये दो छः की चूड़ियाँ हैं, थोड़ी सी मेरे हाथ ना थोड़े से कड़े हो गए हैं और थोड़ा सा चूड़ी मुझे और भी बड़ा साइज़ लेना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पे दो छः चूड़ी है जो कि मैं किसी और से मंगवाई हूँ, साइज़ छोटा है। और इस वीडियो को बनाने के लिए ही मैंने इसमें भी इन्वेस्ट किए हैं, चालीस रुपये का चूड़ी मंगवाई थी, दुकान से किसी और से मंगवाई थी। तो ये हो गई चूड़ियाँ मेरी फिरोजी कलर की, ये थोड़ा सा डार्क कलर हो गया लेकिन फिर भी चलिए मैच कर जा रहा है। इयरिंग सबसे पहले मैं यहाँ पहन रही हूँ। ये इयरिंग्स भी मेरी ख़रीदी हुई है, वहाँ की ख़रीदी हुई है रांची से। मैं अपनी शादी की दो ज्वेलरी ख़रीदी थी, एक ब्राइडल वाली और एक ऐसे पार्टी वेयर के हिसाब से मैं ली थी। तो ये मुझे एक हज़ार की पड़ी थी ज्वेलरी और नेकलेस और इयरिंग्स बस मुझे मिले थे, और एकदम बहुत ही छोटा सा वो मिला था मांग टीका। लेकिन जब मैं शादी करके बनारस आई ना, तो बनारस आने के बाद मैं दूसरा ही मांग टीका ली हूँ, ये वाला। ये 160 या 130 के लगभग था, ये मैं बनारस में ली थी ताकि इसके साथ मैच कर जाए। ये अंगूठी मुझे मेरी मम्मी दी है और ये अंगूठी मुझे एक यूट्यूबर से मिला है गिव वे में। गिव वे में भाग ली थी तो फर्स्ट आई थी तो मुझे मिला था, बहुत सारी ज्वेलरी मिले थे जिसमें ये भी अंगूठी थी। अब लास्ट जो बच जाता है वो है यहाँ पे नोज़ रिंग, इसको कैसे पहनना है। तो इस तरह से आपको ऊपर से पहनना है, अगर आप चाहे तो नीचे से भी पहन सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बस जो स्टोन वगैरह है ना वो दिखाई नहीं पड़ेंगे। तो इस टाइप की अगर नोज़ ज्वेलरी है तो आप ऊपर से या फिर नीचे से पहन सकते हैं, बस आपको ये ध्यान देना है कि डिज़ाइन कैसे दिख रहा है। यहाँ पे ये अगर मैं इसको सटाऊंगी ना तो यहाँ पे नाक में जो मांस दिख रहा है ना वो मांस चिपक जाएगा, तो बहुत केयरफुली इसको चिपकाना है। जैसे ही आप इसको फोल्ड करोगे ना इसको लॉक करने के लिए, तो वहाँ पे नाक चिपक सकती है, मतलब दब सकता है दोनों। तो बहुत अच्छे से केयरफुली मैं इसको पहनी हूँ और पहनने के बाद मैं बहुत ज़्यादा खुश थी कि वाह बहुत अच्छे से मैं इसको पहन ली, क्योंकि एक दफ़ा इसी टाइप से नोज़ रिंग की वीडियो मैं बना रही थी, जब वो वाला मेरा चैनल था लव गोल्ड रूपा रानी, उस पर जब मैं बना रही थी तो मेरी नाक ही ऐसे ना उसमें उसके अंदर ना ऐसे चिमटे की तरह ऐसे चिपक गई थी, मतलब उसको ना ऐसे खींच दी थी, तो मुझे बड़ा एकदम दर्द हुआ था। तो ये डर जो है ना मुझे आगे भी <laughs> बना हुआ है कि इस टाइप की अगर मैं पहनती हूँ तो मेरा क्या हाल होगा। तो बहुत केयरफुली पहन ली, इसलिए मुझे खुशी भी हुई। तो इस नोज़ ज्वेलरी को पहनने के बाद लुक पूरा मैं दिखा दे रही हूँ। इसको आप अगर कोई फेस्टिवल है, पार्टी है या फिर कोई भी फंक्शन है आपका जिसमें आप लहंगा पहन रही हैं या फिर हैवी साड़ी पहन रही हैं, तो इस नोज़ रिंग को पहना जा सकता है। देख सकते हैं कितना खूबसूरत लग रहा है ना। और आप लोगों के कहने पर ही तो मैं काफ़ी सारी वीडियोस में, मेरे जो सब्सक्राइबर होते हैं ना, उनके कहने पर मैं काफ़ी सारी वीडियो वगैरह भी लेकर आती हूँ। और जो भी आइडिया वगैरह मुझे आए हैं, तो मेरा जो चैनल है लव गोल्ड रूपा रानी, वहाँ पे जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं, बहुत से लोग मुझे आइडिया देते हैं, सुझाव देते हैं, मैम इस तरह से वीडियो बनाइए, वैसे बनाइए। और सच में अच्छा अच्छा व्यूज़ आता है ना तो मन खुश हो जाता है कि आप लोगों की बदौलत ही कुछ अच्छा कर पाती हूँ और कुछ पैसे भी कमा लेती हूँ। तो उस चैनल पे पैसे कमाती हूँ, इस चैनल पे तो नहीं। ये मेरा नया नया चैनल है, आप लोग आ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। मेरे नए चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा। और जो नए नए सब्सक्राइबर आते जा रहे हैं, आप लोग अपना अपना नाम <laughs> लिखते जाइए, आप लोग कहाँ से हैं वो भी आप मुझे बता सकते हैं। आप लोगों का कोई प्रश्न हो, कोई सवाल हो तो आप मुझसे कर सकते हैं। और चलिए अब तो मैं इसको पहन करके दिखा दी, और जो रिव्यू था कि पहनने के बाद क्या-क्या लुक आता है वो तो मैं शुरू में ही दिखा दी हूँ। अब खोलने का तरीका ये देख लीजिए, इस तरह से खोल ली और अपना पुराना वाला मैं फिर यहाँ Nose Ring पहन लूँगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बाय।